हेलो, इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम मेराकी एप्लीकेशन के ऊपर प्लेग्राउंड यानी कि कंपाइलर कैसे यूज़ करते हैं। जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं प्ले ऑप्शन, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आप पाइथन पे क्लिक करेंगे और ये आपका प्लेग्राउंड खुल जाएगा। यहाँ पे आप सभी कोड रन कर सकते हैं। स्क्रीन पे जैसे कि आपको दिख रहा है कि एक कोड लिखा जा रहा है एंड जैसे ही कोड लिखा जाएगा आप उसको रन पे क्लिक करेंगे और रन पे क्लिक करते ही आपको आउटपुट आ जाएगा, हेलो वर्ल्ड। आप इस कोड को सेव भी कर सकते हैं। ऊपर टॉप राइट कॉर्नर में सेव का बटन है जो आपकी फ़ाइल को सेव करता है। आप अपनी फ़ाइल का नाम लिख सकते हैं यहाँ पे, जो आपके लोकली आपकी मेमोरी में सेव हो जाएगा। इस फाइल को एक्सेस करने के लिए आपको आपके होम पे जाना पड़ेगा और टॉप राइट कॉर्नर में यूज़र है आपका डेटा, जहाँ पे आप अपनी फ़ाइल को ढूंढ सकते हैं। इस फाइल को वापस खोलने के लिए कॉपी टू प्लेग्राउंड दबाइए और री एडिटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। इस फाइल को आप डिलीट और शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे कि आप अपने वेब वर्जन पे मेराकी पे कैसे कंपाइलर्स को यूज़ कर सकते हैं। आपको उसके लिए कोर्सेज पे जाना है और अपने पर्टिकुलर कोर्स पे क्लिक करना है। इसके बाद अपने कोर्स पे जाएंगे और आप अपने सेलेक्टेड टॉपिक को क्लिक करेंगे। सेलेक्टेड टॉपिक के वहाँ पे आपको विजुलाइज बटन दिखेगा। विजुलाइज बटन में आपको कंपाइलर खुलते हुए दिखेगा। याद रखिए आपको पाइथन 2.7 नहीं पाइथन 3 ऑनवर्ड्स क्लिक करना है, इसलिए जहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिले पाइथन 3 एंड अबव आप वो ऑप्शन क्लिक करेंगे। जैसे कि ये इंडेंटेशन का एग्जाम्पल है, हम विजुलाइज एग्जीक्यूशन पे क्लिक करेंगे। विजुलाइज एग्जीक्यूशन क्लिक करने पे कंपाइलर रन होता है और हमारे कोड को कंपाइल करता है। कंपाइलर आपके कोड को एग्जीक्यूट करके कंपाइल करके आउटपुट देता है। इसलिए आपको जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको कोड एडिट करना है तो आप अपने कोड की वैल्यूज़ को एडिट करके फिर से विजुलाइज एग्जीक्यूशन को क्लिक कर सकते हैं। ये आपको उस प्लेटफॉर्म पे लेके जा सकता है जहाँ पे आप अपने कोड को स्टेप बाय स्टेप रन करते हुए देखेंगे और आपको आउटपुट मिलेगा जो आपके इनपुट बेस्ड होगा।